Very good evening to all of you. मैं हूं rakesh kapoor और आप देख रहे हैं judicial competition times की लाइव सेशंस। pocso act बहुत इंपॉर्टेंट है ये, और इसके सारे सेक्शंस की वीडियोस अब आपके पास ऑनलाइन यूट्यूब पर अवेलेबल हैं। इसके अलावा ये सारे वीडियोस आप मेरी website judicial competition times dot in पर भी विजिट करके देख सकते हैं। तो सेक्शंस तो हमने सारी डिटेल में डिस्कस कर लिए। अब दो चीज़ें हमारे पास बची हैं। एक तो वो लैंडमार्क जजमेंट्स जो कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं, जो किसी भी रूट ऑफ the case में जा सकते हैं या वो गाइडलाइंस के फॉर्म में हैं, उनको मैंने आज के सेशन में डिस्कस किया है, जो कि मैं अब डिस्कस करने वाला हूं आपके साथ। और इसके अलावा दूसरा एस्पेक्ट है हमारे पास वो एनालॉजी जो कि प्री एग्जामिनेशन में आने की चांसेस हैं, वो इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो कि एग्जामिनेशन में आ सकते हैं, उनमें से कुछ क्वेश्चंस को वो किस तरह से बन सकते हैं pocso पे, उनको मैं अपने नेक्स्ट सेशन में डिस्कस करूंगा। बहुत सारे क्वेश्चंस को तो पॉसिबल नहीं है डिस्कस कर पाना, उसके लिए आप मेरी website judicial competition times dot in पर विजिट करके आप ऑनलाइन मॉक टेस्ट पर जाकर pocso वाले एक्ट को चूज करके उन टेस्ट को दे सकते हैं और ट्राई कर सकते हैं। इवन आप वहां पर अपनी रैंक भी चेक कर सकते हैं। जो लोग मेरी लाइव क्लासरूम्स को ज्वाइन करना चाहते हैं वो मॉर्निंग बैच है साढ़े छः से लेकर साढ़े सात बजे का। ये क्लासरूम्स ए पी ओ, जुडिशरी और हायर जुडिशरी दोनों के लिए है। और इसके अलावा जो क्रैश कोर्स ज्वाइन करना चाहते हैं मेंस का, उसके लिए टाइम है साढ़े सात से साढ़े आठ बजे का। और इसके अलावा शाम को भी क्लासरूम्स होती हैं हायर जुडिशरी के लिए, तो वो लोग भी ज्वाइन कर सकते हैं शाम को, पी सी एस जे वाले भी और एच जे एस वाले भी ज्वाइन कर सकते हैं। उसका टाइम है शाम को सात से आठ बजे का। और शाम को छः से सात बजे का समय जो है वो एडवोकेसी बैच है। जिन लोगों को लॉ के बारे में बहुत अच्छा कमांड नहीं है, जहाँ तक प्रैक्टिकल एस्पेक्ट्स का सवाल है कि कोर्ट में केस कैसे लड़ा जाता है, चीफ कैसे रिकॉर्ड होंगे या क्रॉस एग्जामिनेशन कैसे किया जाएगा, अपील कैसे कंटेस्ट की जाएगी, कैसे बनेगी, एफ I R में क्या क्या होता है, कैसे लिखी जाती है, कोर्ट ऑफ लॉ में उसे प्रूव कैसे करते हैं, यानी कोर्ट में जो कुछ भी होता है जो कि एक लॉयर को पता होना चाहिए, वो सब कुछ हम एडवोकेसी बैच में डिस्कस करते हैं। तो वो लोग जो एडवोकेसी बैच को ज्वाइन करना चाहते हैं, शाम को समय है छः से सात बजे का, उसको ज्वाइन कर सकते हैं। तो चलो आज हम लोग स्टार्ट करते हैं आज के सेशन के साथ, और आज हम लोग डिस्कस करेंगे कुछ इंपॉर्टेंट लैंडमार्क जजमेंट्स जिसमें कि गाइडलाइंस जारी की गई हैं ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने या वेरियस हाई कोर्ट्स ने। तो चलो बिना देरी के स्टार्ट करते हैं आज के सेशन के साथ। चलो ठीक है, आज हम लोग pocso act पर ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट और कुछ हाई कोर्ट्स के बहुत इंपॉर्टेंट जजमेंट्स को डिस्कस करने वाले हैं। और ये जजमेंट्स कोर्ट ऑफ लॉ में भी काफ़ी यूज़ होंगे और वो आपके एग्जामिनेशन में भी आने की tendency in particular case laws की काफ़ी ज़्यादा है।
तो आमतौर पर अगर हम किसी भी लॉ के बारे में बात करें और अगर ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने किसी पर्टिकुलर प्रोविजंस पर कोई भी गाइडलाइंस जारी की होती हैं तो वो गाइडलाइंस काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती हैं और उनके एग्जामिनेशन में आने की टेंडेंसी भी बहुत ज़्यादा देखी गई है। तो इसीलिए सबसे पहले मैंने यहाँ पर आप लोगों के लिए कुछ गाइडलाइंस यहाँ पर डिस्कस की हैं जो ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने लेट डाउन की हैं pocso act में। तो चलो स्टार्ट करते हैं सेशन के साथ और देखते हैं हमारे पास कौन कौन से ऐसे इंपॉर्टेंट केस लॉज हैं जिनके बगैर आपका काम नहीं चल सकता, कोर्ट में भी नहीं और एग्जामिनेशन में भी नहीं। तो सबसे पहला केस हमारे पास है Alakh Alok Srivastava versus Union of India का केस है और ये ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने दो हज़ार अठारह में प्रोनाउंस किया था। यहाँ पर ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने सर्टेन गाइडलाइंस जारी की थी और ये गाइडलाइंस जो थी वो बेसिकली जो ट्रायल को within the stipulated time period जो कि section number thirty five of POCSO Act में मेंशन किया है उसके रिलेशन में ही जारी की थी। मैं यहाँ पर आपको बता दूं कि pocso act ये कहता है कि जिस दिन कोर्ट कॉग्निजेंस लेती है किसी ऑफेंस का, उसके विद इन वन ईयर उन्हें इस केस को, ट्रायल को कंप्लीट करना होता है। अब क्योंकि ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने देखा कि स्टिपुलेटेड पीरियड में ये ट्रायल्स कंप्लीट नहीं हो पा रहे हैं किसी रीज़न की वजह से, तो वहाँ पर ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट को यहाँ पर एक लैंडमार्क गाइडलाइंस जारी करनी पड़ी जो सबॉर्डिनेट कोर्ट्स हैं और हाई कोर्ट्स के लिए भी, ताकि इन केसेस का disposal as early as possible within the stipulated period जो कि हमारे पास एक्ट में दिया है, जो कि वन ईयर है, उस टाइम पीरियड में इन सभी का ट्रायल कंप्लीट हो जाए। तो चलो जरा देख लेते हैं यहाँ पर गाइडलाइंस के रिलेशन में क्या क्या पॉइंट्स मेंशन हुए हैं जो कि हमें कंसिडर करने हैं। सबसे पहला जो पॉइंट है जो कि need to be kept in mind, पहला कि high courts, honourable supreme court ने कहा कि हाई कोर्ट्स जो हैं वो रिस्पॉन्सिबल हैं इस बात को इंश्योर करने के लिए कि ये जो भी मैटर्स हैं जो कि pocso act से रिलेटेड हैं, इनकी सुनवाई स्पेशल कोर्ट्स के द्वारा किया जाए और ये स्पेशल कोर्ट्स के द्वारा ही डिसाइड किया जाए। इसके अलावा जो प्रिजाइडिंग ऑफिसर्स हैं उस कोर्ट्स की, स्पेशल कोर्ट्स की, उनको प्रॉपरली ट्रेन किया जाए ताकि चाइल्ड के प्रोटेक्शन और साइकोलॉजिकल रिएक्शन में वो प्रॉपरली डील कर सकें। ठीक है, ये पहली गाइडलाइंस जो है ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने जारी की। आगे ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने ये कहा कि अगर मान लो स्पेशल कोर्ट्स पहले नहीं बनाई गई हैं तो उनको फौरन से बना लिया जाए ताकि pocso act का जो भी मैटर है वो यही स्पेशल कोर्ट्स ही उनमें डील करें और वही उसको डिसाइड करें। आगे उन्होंने ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने ये कहा कि स्पेशल कोर्ट्स को ये इंस्ट्रक्शन दी जाती हैं कि वो केसेस को जल्दी से जल्दी with in the time period जो कि आपके पास आपके एक्ट में मेंशन किया है, pocso act में मेंशन किया है, जो कि वन ईयर है, उस स्टिपुलेटेड पीरियड में ही कंप्लीट करें और सुपरफ्लस एडजॉर्नमेंट्स देने से बचें। कोशिश करें कि सुपरफ्लस एडजॉर्नमेंट्स ना दी जाएं और जो भी गाइडलाइंस प्रोसीजर के लिए pocso act में मेंशन की गई हैं उसी का ही अनुसरण करें, उन्हीं का ही कंप्लायंस करें।
आगे उन्होंने कोर्ट ने यह भी कहा, एपेक्स कोर्ट ने यह कहा कि जो भी हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस हैं उनको निर्देशित किया जाता है कि वो अपने यहाँ हर कोर्ट्स, हाई कोर्ट्स में थ्री जजेस की एक कमेटी बना लें जो कि pocso act के जो भी केसेस का प्रोग्रेस हो रहा है उनको कंट्रोल और सुपरवाइज करने के लिए उनके पास एक कमेटी होनी चाहिए थ्री जजेस बेंच की। अगर ऐसा करना पॉसिबल ना हो, मान लो थ्री जजेस की कमेटी गठन नहीं हो पाएगी किसी रीजन की वजह से, तो वहां पर जो भी नंबर ऑफ जजेस होंगे वो सी जे आई उनको अकोमोडेट करके एक कमेटी बनाएगा और उनको सुपरवाइज करेंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे गाइडलाइंस में एपेक्स कोर्ट ने यह कहा, इसके रिलेशन में एक स्पेशल टास्क फोर्स भी बनाई जाएगी और उसको यूजुअली एक डी जी पी के रैंक के ऑफिसर या डी जी पी ही बनाएंगे या कोई भी स्टेट अथॉरिटी जो कि कंपैरेबल रैंक के होने चाहिए, डी जी पी रैंक के होने चाहिए, ताकि pocso act में जो भी इन्वेस्टिगेशन हो रहा है वो प्रॉपरली हो सके, विटनेसेस जो भी उस मैटर में पेश किए जा रहे हैं कोर्ट में वो भी प्रॉपरली उनका एग्जामिनेशन कोर्ट के सामने हो सके। तो ट्रायल के लिए भी और इन्वेस्टिगेशन के लिए भी प्रॉपर एक task force, special task force बनाई जाएगी at the instance of D G P. चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे उन्होंने ये कहा, the high court must take appropriate efforts to create a child friendly environment in special courts. देखिए, कोई भी बच्चा कोर्ट में जाने से घबरा सकता है क्योंकि वो उसके लिए वो जगह नहीं है, वो उसके लिए फ्रेंडली प्लेस नहीं होती। लॉयर्स अपने हिसाब से वहाँ पर वर्क करते हैं अपने क्लाइंट्स के इंटरेस्ट को प्रोटेक्ट करने के लिए, तो बच्चा वहाँ पर बहुत ऑकवर्ड फील कर सकता है। तो इसलिए यहाँ पर ड्यूटी कास्ट अपॉन की गई है स्पेशल कोर्ट के जो प्रेजाइडिंग ऑफिसर हैं कि वो एक friendly environment, child friendly environment create करेंगे ताकि जो इस एक्ट की जो स्पिरिट है उसको अपहोल्ड किया जा सके। अब ये तो गाइडलाइंस उन्होंने मेंशन की गई within the time period slot आपको जो ट्रायल कमिट करना है, तो ये पहला वाला हमारा जो साइटेशन था उसके बारे में बात कर रहा था। अब एक और साइटेशन है हमारे पास जो कि Nipun Saxena versus Union of India का साइटेशन है और ये टू थाउजेंड नाइनटीन में आया है मैटर, ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट का केस है। यहाँ पर बेसिकली जो सेक्शन नंबर तेईस का इंफ्रैक्शन, यानी कि उसमें कोई भी इंफ्रिंजमेंट हो रहा है, उसका उसमें कोई भी अतिक्रमण हो रहा है, एनक्रोचमेंट हो रहा है सेक्शन नंबर तेईस का, उस बात को लेकर ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि अगर इसका इंफ्रैक्शन होता है तो उसका क्या प्रभाव होगा और इसके रिलेशन में हमारे पास क्या कोई गाइडलाइंस हैं जो हमको जारी हम हम लोग को जारी करने की रिक्वायरमेंट है। तो ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने सेक्शन नंबर तेईस के इंफ्रैक्शन के रिलेशन में भी कुछ गाइडलाइंस जारी की हैं और जरा वो भी देख लेते हैं कि गाइडलाइंस क्या हैं।
साइटेशंस के जो नाम है ना, जैसे Nipun Saxena versus Union of India, ये जो भी मैं यहाँ दे रहा हूँ इनको आप अच्छे से ध्यान में, जहन में बिठा लेना, फ्यूचर में आपको काफ़ी ज़्यादा काम आने वाले हैं ये सभी। वो एस्पिरेंट्स जो कि हायर जुडिशरी के लिए तैयारी कर रहे हैं उनके लिए गाइडलाइंस बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। पीसीएसजे के लिए तो है ही है ही, साथ साथ में हायर जुडिशरी के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि हो सकता है कल को इंटरव्यू में आपसे पूछें कि आप कौन से मैटर्स में डील करते हैं। अगर आप कहते हैं मैं क्रिमिनल केसेस में डील करता हूँ, आप कहेंगे आप कभी आपके पास कभी pocso के मैटर्स आपने किए हैं? अगर आप कहते हैं हाँ किए हैं, तो फिर कोर्ट ये प्रीसपोज कर लेगी कि आपको ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट की गाइडलाइंस के बारे में तो अच्छी से जानकारी होगी ही। तो बहुत सारा इंटरव्यू काफ़ी बार आपके खुद के आंसर्स पर ही बेस्ड होता है। चलो मैं अभी फ़िलहाल इंटरव्यू के बारे में बात नहीं कर रहा हूँ, उसके लिए मैं एक अलग से सेशन बना दूंगा और जहाँ पर मैं इंटरव्यू के बारे में जो कुछ स्पेशल चीज़ों को ध्यान में रखने की ज़रूरत होती है और उसे कैसे प्रिपेयर करते हैं, क्या क्या चीज़ों को ध्यान में रखते हैं, उन सभी के रिलेशन में मैं एक वीडियो अलग से सेशन बना दूंगा। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। तो हमारे पास Nipun Saxena versus Union Union of India वाले केस में क्या कहा गया, जरा ये देख लेते हैं। यहाँ पर उन्होंने कहा कि कोई भी विक्टिम का नाम ब्रॉडकास्ट नहीं करेगा, कोई भी, चाहे वो प्रिंट मीडिया हो, चाहे वो इलेक्ट्रॉनिक मीडिया हो, चाहे वो सोशल मीडिया हो, किसी भी तरह से विक्टिम की आइडेंटिफिकेशन को डिस्क्लोज नहीं किया जाएगा, जनरल पब्लिक में उनका नाम नहीं आना चाहिए। ये बात उन्होंने साफ साफ यहां पर क्लियर कर दी, पहली बात। आगे उन्होंने कहा अगर मान लो विक्टिम या विक्टिम है जो मेंटली इल है या उसकी मृत्यु हो चुकी है, तो विक्टिम का नाम रिवील नहीं किया जाएगा। और इवन अगर उसके जो नेक्स्ट ऑफ किन है, यानी कि जो उसके गार्जियन या उसके जो पेरेंट हैं, अगर इवन वो उनकी भी कंसेंट लेकर अगर आप उसके नाम को पब्लिश करना चाहते हो, डिस्क्लोज करना चाहते हो, तो वो भी नहीं कर सकते। लेकिन साथ में कंडीशन लगाई गई है, मैंने इसको रेड मार्क से, रेड लेटर से इसको अलग से इसको स्पेसिफाई भी किया है ताकि आप लोग इसको ध्यान से समझ लो। एक कंडीशन में कर सकते हैं, अगर कंडीशन ऐसी है कि उसका नाम डिस्क्लोज करने के लिए वो अलाउ करती हो, परिस्थितियां ऐसी हैं कि उसका नाम डिस्क्लोज किया जा सकता है, और ये भी जो कॉम्पिटेंट अथॉरिटी है वो डिसाइड करेगी। और कॉम्पिटेंट अथॉरिटी कौन है? वो ट्रायल जज। और ट्रायल जज कौन होता है? स्पेशल कोर्ट के प्रिजाइडिंग ऑफिसर। और स्पेशल कोर्ट के प्रिजाइडिंग ऑफिसर कौन होते हैं? ए डी जे, यानी कि सेशन जज। तो सेशन जज ही इस बात को तय करेंगे कि उसका नाम डिस्क्लोज होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए। नेक्स्ट है हमारे पास कुछ एफ I Rs को पब्लिक करने के बारे में रोक लगाई गई है ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट के द्वारा। उन्होंने कहा कि ये जो सेक्शंस है ना I P C के, जैसे कि सेक्शन थ्री सेवेंटी सिक्स और उसकी बाकी जितनी भी ब्रांचेस हैं, जैसे section three seventy six A, three seventy six A B, three seventy six B, C, D, three seventy six D A और डी बी और section three seventy six E of I P C, as well as the violation under the POCSO Act, यानी pocso act के वॉलेशंस, I P C के इन पर्टिकुलर सेक्शंस की वॉलेशन अगर हुई है, उन ऑफेंसेस की एफ I R public नहीं करी जाएगी। ये ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने यहां पर स्पेशली बोला है। चलो आगे बढ़ते हैं। आगे वो कहते हैं कि अगर मान लो विक्टिम अपील में चला जाता है और अपील फाइल करते हैं under section three seventy two of C R P C, तो वहां पर अपील में भी उनको अपना नाम रिवील करने की जरूरत नहीं है और वहां पर अपील की सुनवाई अकॉर्डेंस विद the law होगी, जैसा भी प्रोसीजर मेंशन किया है उसके हिसाब से होगा। अपील में उसका नाम मेंशन करने की जरूरत नहीं है। कई बार हम लोग सोचते हैं कि यार ये जो बार लगाया गया है ये बार तो ट्रायल के लेवल पर लगाया है ना, अपील के रिलेशन में तो कोई बात की ही नहीं गई है। तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। अपील के दौरान भी उस बच्चे का जो आइडेंटिफिकेशन है वो किसी तरह से डिस्क्लोज नहीं होना चाहिए। चलो नेक्स्ट आते हैं हम गाइडलाइंस नंबर फाइव पर, जो कि एपेक्स कोर्ट ने मेंशन किया है। और उन्होंने यहाँ पर कहा है कि जितने भी पेपर्स हैं जिससे कि उस बच्चे की आइडेंटिटी एक्सपोज हो रही हो, उसको आप एक सील्ड कवर एनवलप में रखकर रख लेंगे, उसको सील कर देंगे उसके बाद। और इसके अलावा मान लो आपने उस जो मान लो आपने एक स्टेटमेंट रिकॉर्ड कर लिया, स्टेटमेंट में उस बच्चे का नाम आ गया, उस बच्चे को की स्टेटमेंट जो है वो आप अलग से एक पेपर में रख के एनवलप में रख ले, उसको सील कर देंगे, तब उसको फाइल पर रख लेंगे, लेकिन वो सील्ड हालत में रहेगी। वो जो स्टेटमेंट है वो सील्ड हालत में रहेगी उस एनवलप के अंदर, ओपन नहीं रहेगी, सबको नहीं दिखेगी। तो सर फिर वो स्टेटमेंट को पढ़ेंगे कैसे? फिर उस स्टेटमेंट की आप एक कॉपी बना लेंगे और उसमें से उस बच्चे का नाम जहां पर भी आइडेंटिफिकेशन है उसे डिलीट कर देंगे और उसको उस फाइल पर हिस्सा बना लेंगे फिर उस डॉक्यूमेंट का। तो यही बात उन्होंने बोली है, and these document should be replace with the similar document in which the victim's name is deleted. यानी कि ये जो डॉक्यूमेंट्स थे जिनमें बच्चे की आइडेंटिफिकेशन आई थी उनको तो एक सील्ड एनवलप में डालकर रख लिया हमने पास अलग से, ताकि किसी को पता ना चले क्या उसकी आइडेंटिफिकेशन है। और उसी तरह का सिमिलर डॉक्यूमेंट जिसमें कि बच्चे के नाम को डिलीट कर दिया गया है उसको फिर फाइल पर रख लिया जाएगा, रिकॉर्ड पर रख लिया जाएगा, ताकि उसे पब्लिक डोमेन में स्क्रूटनाइज किया जा सके। क्योंकि अब उसे स्क्रूटनाइज करेंगे भी तो बच्चे की आइडेंटिटी यानी चाइल्ड की आइडेंटिटी, विक्टिम की आइडेंटिटी कहीं पर भी डिस्क्लोज फिर नहीं होगी। चलो नेक्स्ट आते हैं हम क्लॉज नंबर सिक्स पर, और क्लॉज नंबर सिक्स यानी कि गाइडलाइंस नंबर सिक्स पर। यहाँ पर उनका कहना है कि जितनी भी अथॉरिटीज़ हैं जिनको विक्टिम का नाम प्रोवाइड किया जाता है इन्वेस्टिगेटिंग एजेंसी के द्वारा, इन्वेस्टिगेटिंग एजेंसी हो सकता है कि उन नामों को कहीं डिस्क्लोज कर रही हो, जैसे कोर्ट को डिस्क्लोज कर रही हो, तो यहां पर वो कोर्ट्स या जिन अथॉरिटीज को भी ये नाम या सीक्रेट दिया दिया गया है वो इसको सीक्रेट रखेंगे और किसी को भी डिस्क्लोज नहीं करेंगे। हाँ, अगर उनको कोई रिपोर्ट बनाकर आगे देनी है तो बात अलग है, लेकिन वहां पर भी ये कॉशियस रखा जाएगा कि उसकी आइडेंटिटी कहीं पर भी डिस्क्लोज ना हो। अगर वो रिपोर्ट जा भी रही है तो वो एक सील्ड एनवलप में होनी चाहिए। पब्लिक डोमेन में वो in the matter of course file का पूरा हिस्सा बनकर नहीं जाएगी, फाइल पे रहेगी लेकिन एक सील्ड एनवलप में रहेगी। ठीक है, तो यही बात उन्होंने बोला है कि उन अथॉरिटीज को जो कि इन्वेस्टिगेटिंग एजेंसी विक्टिम का नाम प्रोवाइड कर रहे हैं, आइडेंटिटी डिस्क्लोज कर रहे हैं, तो वो उन अथॉरिटीज की भी ड्यूटी है कि वो उसको डिस्क्लोज किसी को ना करें आगे, और सर्टेन मेजर्स लें जो कि आइडेंटिटी जिससे वो डिस्क्लोज ना हो सके। नेक्स्ट है हमारे पास गाइडलाइन नंबर सेवन, और यहाँ पर उनका कहना है कि अगर मान लो नेक्स्ट ऑफ एकिन यानी कि विक्टिम के जो गार्जियन या उसके पेरेंट हैं, अगर वो कोई एप्लीकेशन लगाते भी हैं, अगर उनका बच्चा, ईश्वर ना करे ऐसा हो, विक्टिम की अगर डेथ हो चुकी हो और अनसाउंड माइंड का हो, और वहाँ पर अगर मान लो इस तरह की कोई भी बात की जाती है, तो वहाँ पर आइडेंटिफिकेशन के रिलेशन में कोर्ट इंश्योर कर लेगी कि अगर in the interest of justice requirement है तभी उसका नाम डिस्क्लोज करेंगे, अदरवाइज डिस्क्लोज नहीं किया जाएगा। तो यही बात इन्होंने यहाँ पर क्लॉज नंबर एट में भी यानी कि यही बात मेंशन की है कि उनका नाम डिस्क्लोज नहीं किया जाएगा जब तक कि चाइल्ड के इंटरेस्ट में वो ज़रूरी ना हो। नेक्स्ट है हमारे पास जो गाइडलाइंस नंबर नाइन है, और उनमें उन्होंने कहा, ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि स्टेट गवर्नमेंट और यूनियन टेरिटरी इस जजमेंट को पास होने के एक साल के अंदर अंदर एक वन स्टॉप सेंटर हर डिस्ट्रिक्ट में एस्टैब्लिश कर लेंगे, ताकि बच्चों की क्राइम के रिलेशन में जो भी रोकथाम है, उसमें जो अवेयरनेस है वो सब हो सके। ठीक है, तो ये कुछ गाइडलाइंस हैं जो कि ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने ये निपुण वाले केस में मेंशन की है। आगे बढ़ते हैं और देखते हैं कि हमारे पास कुछ और भी इंपॉर्टेंट केसेस हैं जो कि हमको ध्यान में रखने का रिक्वायरमेंट है। इस रिलेशन में हमारे पास एक केस है Gaya Prasad Pal alias Mukesh versus state, Delhi high court का केस है। यहाँ पर कोर्ट के सामने क्वेश्चन ये था कि क्या हम POCSO Act में और I P C में दोनों सेक्शंस में अलग अलग कन्विक्शन एक्यूज पर्सन को कर सकते हैं क्या? देखो, आपको याद होगा जब मैंने आपको बेर एक्ट में सारे प्रोविजंस को डिटेल में पढ़ाया था तो मैंने आपसे ये बात बताई थी कि अगर मान लो कोई पर्टिकुलर ऐसा एक्ट हो रहा है जो कि दो डिफरेंट एक्ट्स में डिफाइंड है, जैसे pocso में भी डिफाइंड है और हमारा I P C में भी डिफाइंड है, तो हमारे पास सेक्शन नंबर थ्री एक ऐसा ही सेक्शन है जो कि सेक्शन थ्री सेवेंटी फाइव में भी डिफाइंड है I P C में और हमारे सेक्शन नंबर थ्री में भी डिफाइंड है। ठीक है, तो अगर वहां पर हम पनिश कर रहे हैं तो हम सेक्शन थ्री में भी करेंगे और सेक्शन थ्री सेवेंटी सिक्स में भी करेंगे क्या? मतलब सेक्शन फोर में भी करेंगे और section three seventy six of I P C में भी करेंगे क्या पनिशमेंट? वहां पर लॉ ने यह कहा था, pocso act ने यह कहा था कि वहां पर जो भी ग्रेवर पनिशमेंट होगा दोनों में से उससे पनिश कर देंगे। अगर मान लो हम दोनों सेक्शंस में पनिश कर दें, section four of POCSO act में भी कर दें और section three seventy six of I P C में भी कर दें, तो उसका क्या इफेक्ट होगा? उसका इफेक्ट होगा कि आप एक ही पनिश एक ही ऑफेंस के लिए two twice two two times आप उसे पनिश कर रहे हो, आप उसे ट्वाइस पनिश कर रहे हो for the same set of offences. तो ये अनकॉन्स्टिट्यूशनल है, ये करेक्ट नहीं है। इसी बात को लेकर matter honourable Delhi high court के सामने आया था और उन्होंने इसमें क्या कहा, सबसे पहले तो फैक्ट्स को देख लेते हैं, फिर देखते हैं कि कोर्ट ने क्या इस मामले में हेल्ड किया। तो appellate challenged his conviction for being charged twice because of the same offence. Same offence के लिए उसको दो बार चार्ज कर दिया गया था। He raped his minor step daughter under the age of fourteen years and made her pregnant. चौदह साल की बच्ची थी, स्टेप मदर थी, सौतेली बेटी थी, उसको उसने प्रेग्नेंट कर दिया, रेप किया उसके साथ। The man was found guilty of penetrative sexual assault under section four of POCSO Act read with read with section three seventy six of I P C. तो कोर्ट ने उसको गिल्टी हेल्ड किया section number four of POCSO में और section three seventy six of I P C के लिए। उसको और भी सेंटेंसेस पास किए गए, जैसे कि section three seventy six of I P C, section six of POCSO Act, section three fifty four of I P C, section five zero six of I P C, इनके लिए भी पनिश किया गया। यहां पर honourable high court, Delhi high court ने ऑब्जर्व किया that the trial court did not put the uh, put the appellant on the trial for the offence of aggravated penetrative sexual assault under section six of POCSO Act. As a result, the punishing him for the same offence was unconstitutional. उन्होंने कहा कि आपने सेक्शन नंबर सिक्स के लिए तो उसका ट्रायल चलाया ही नहीं था, तो फिर आप उसे पनिश कैसे कर सकते हो? जिन सेक्शंस में आपने उसका ट्रायल चलाया ही नहीं, वहां पर अगर आप पनिश कर रहे हो तो वो अनकॉन्स्टिट्यूशनल है। आगे उन्होंने ये कहा कि इन केस ऑफ माइनर जो रेप होता है उसको हम पेनिट्रेटिव सेक्सुअल असॉल्ट ट्रीट कर सकते हैं pocso के सेक्शन नंबर थ्री के पर्पस के लिए। आगे उन्होंने ये भी कहा that the act which constitute penetrative sexual assault against the girl child would also be considered rape. यानी कि अगर सेक्शन नंबर थ्री में जो ऑफेंस बन रहा है, ठीक है ना, तो उसको हम रेप कंसिडर कर सकते हैं। A person may not be punished twice for the same set of actions of conduct or omission that collectively form an offence which is covered by two separate articles of law. मैंने आपसे वही बात बताई जो पहले भी थी कि अगर मान लो एक पर्टिकुलर सेट ऑफ एक्शंस एक ट्रांजैक्शन में हो रहे हैं, लेकिन वो एक्ट टू डिफरेंट एक्ट्स में मेंशन किए गए हैं, टू डिफरेंट स्टैट्यूट्स में मेंशन किए गए हैं, उनके लिए डिफरेंट डिफरेंट पनिशमेंट प्रोवाइड किया गया है, तो वहां पर हम करेंगे क्या? तो आगे उन्होंने यही बात बताई है। वो कह रहे हैं despite of the fact the law allows for a trial on an alternative charge for both the offences, हालांकि वो कह रहे हैं अल्टरनेटिव चार्ज के लिए आप उनका ट्रायल कर सकते हो, but the punishment can only be given for one of them, लेकिन पनिशमेंट आप दोनों में से एक के लिए दोगे, the one that is more serious. तो दोनों में से जोन सी भी पनिशमेंट सीरियस वाली है आप उसके लिए पनिश करोगे, लेसर वाले को छोड़ दोगे। ठीक है, तो ये बात इन्होंने इस केस में ऑनरेबल दिल्ली हाई कोर्ट ने यहाँ पर हेल्ड की थी। अब ये तो हुए हमारे वो मामले गाइडलाइंस को लेकर, या मान लो एक ही ऑफेंस में टू डिफरेंट स्टैट्यूट्स में वो डेफिनेशन फॉल कर रही है और वहाँ पर हम दो बार उसे पनिश कर रहे हैं, तो ये एनालॉजी हमने समझ ली। अगर मान लो बच्चा डेट ऑफ क्राइम नहीं बता पाता, child victim date of crime नहीं बता पाता, तो क्या एक्यूज को उसका बेनिफिट ऑफ डाउट देकर उसे एक्विट कर देंगे, उसे बरी कर देंगे? इस रिलेशन में एक इंपॉर्टेंट केस है और केस का नाम है Balaji Sarjerao Kamble versus state of Maharashtra. और इसमें क्या हुआ, इसमें पहले फैक्ट्स देख लेते हैं। फैक्ट्स ये हैं कि लड़की की एज छः से आठ इयर्स की थी, उसने डेट ऑफ क्राइम अपने टेस्टिमनी में कोर्ट में जो स्टेटमेंट दिया था वो नहीं बताई थी उसने। तो कोर्ट ने यहाँ पर कहा कि मेयरली अगर डेट ऑफ क्राइम नहीं दिया है विक्टिम ने तो उसकी जो टेस्टिमनी है उसको एंटायरली में आप डिस्कार्ड नहीं कर सकते, उसकी टेस्टिमनी फिर भी वैलिड रहेगी। इसलिए एक्यूज पर्सन को एक्विट नहीं किया जा सकता अगर उसकी टेस्टिमनी पर कोई कन्विक्शन बनता है, तो मेयरली इसलिए कि उसने डेट ऑफ क्राइम नहीं बताई थी तो हम उसकी टेस्टिमनी को कंसिडर नहीं करें, ऐसा नहीं है। ठीक है, तो ये कुछ बड़े इंपॉर्टेंट साइटेशंस हैं जो कि मैंने यहाँ पर डिस्कस की हैं आज आपके साथ। देखो ऐसा है कि साइटेशंस तो बहुत सारे हो सकते हैं, लेकिन टाइम की स्कैरसिटी की वजह से हम उन सबको यहाँ पर डिस्कस एक साथ नहीं कर सकते। इसके रिलेशन में मेरी लाइव सेशंस होती हैं जो कि मैं ऑनलाइन कोचिंग क्लासरूम्स भी प्रोवाइड करता हूँ जुडिशरी के लिए। तो मेरे रेगुलर क्लासरूम्स आप ज्वाइन कर सकते हैं, जिसका एक बैच मॉर्निंग में होता है साढ़े छः से साढ़े सात बजे पर। वो रेगुलर क्लासरूम्स हैं एच जे एस और पी सी एस जे के लिए आप लोग ज्वाइन कर सकते हैं। इवन इवनिंग में भी इसके क्लासरूम होती है, तो इवनिंग में भी आप सात से आठ बजे इन क्लासरूम्स को ज्वाइन कर सकते हैं। इसके अलावा क्रैश कोर्स का टाइमिंग जो है मॉर्निंग में, क्रैश कोर्स मेंस के लिए जो टाइमिंग है वो मॉर्निंग में है साढ़े सात से साढ़े आठ। और जो लोग प्री के लिए ऑनलाइन मॉक टेस्ट को सब्सक्राइब करना चाहते हैं वो हमारी website judicial competition times dot in पर विजिट करके ऑनलाइन मॉक टेस्ट को एनरोल कर सकते हैं। इसके अलावा अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो rakesh kapoor चैनल जो कि judicial competition times के से भी सर्च हो जाएगा, उसको सर्च करके आप सब्सक्राइब करके ऑल वाले नोटिफिकेशन बेल के बटन को क्लिक कर लीजिए ताकि मेरे सारे वीडियो के नोटिफिकेशंस आपको समय समय पर मिलते रहें। तो इसके अलावा जो एम सी क्यूज़ हैं उसको कोशिश करेंगे कि नेक्स्ट सेशन में जब मैं ऑनलाइन आऊँगा उसको डिस्कस कर लेंगे। तो आज के लिए इतना ही है, जल्दी मुलाकात होगी आपसे जल्दी ही, तब तक के लिए मुझे परमिट कीजिए। Thank you so much. जय हिंद, जय भारत।